तो नमस्कार जी सभी को। तो मैंने कुछ दिन पहले कम्युनिटी पोस्ट डाली थी कि आप किस चीज़ पर वीडियो चाहते हो। तो एक भाई ने हमारे मैसेज किया था कि गुरुजी मसान के बारे हमें बताइए। तो आज मसान के बारे आपको दोबारा से बताने, वैसे तो मैंने काफ़ी टाइम पहले ये वीडियो बना दी थी, लेकिन फिर भी जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो जो मसान जो होती है वो कई तरह से, कई तरह की होती है। मसान चार से पांच तरह की होती है, जिनमें से जो सर्वश्रेष्ठ होती है वो होती है लाल मसान, भूरा मसान, तेलिया मसान और कालिया मसान। सबसे ज़्यादा जो खतरनाक होती हैं वो होती हैं जिनमें आजकल जो है, आजकल जो साधनाएं होती हैं उनमें जो सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है वो तेलिया मसान और कालिया मसान का यूज़ होता है सबसे ज़्यादा। तो ये मसान होती क्या है, मसान इनका नाम क्यों पड़ा, क्या ऐसी इनकी पावर होती है, क्या शक्तियाँ होती हैं, क्या या का क्या क्या कार्य ये कर सकती हैं, बहुत सारी चीज़ें लोगों के माइंड में घूमती हैं। तो मसान को सिद्ध करने के कई सारे तरीके होते हैं। शव साधना करके भी आप इनको सिद्ध कर सकते हैं। अघोरी लोग जो होते हैं वो शव साधना करके इनको सिद्ध कर सकते हैं। और कुछ लोग जो होते हैं मंत्रों के द्वारा मसान को बुलाकर शमशान में उनका भोग लगाकर उनसे मनचाहा कार्य भी करवाते हैं। लेकिन इन दोनों की शक्तियों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है और कई तरह की क्वालिटीज़ भी इनकी चेंज होती है। शव साधना करने से या प्रॉपर साधना करोगे तो आपको उसको बहुत ज़्यादा वो पावरफुल बनती हैं वो चीज़ें, और आपको संपूर्ण सिद्धि प्राप्त होती है उनकी। ठीक है, वो 24 घंटे आप, आप जब बुलाओगे तब आएंगी, जो कार्य करवाना होगा आपको वो करेंगी। लेकिन जो मंत्रों के द्वारा जो मसान जो बुलाई जाती है उसमें क्या होता है कि एक मंत्र होता है मसान का, वहाँ पर वो मंत्र का दो से तीन दिन तक उच्चारण करना पड़ता है। वहाँ भोग चढ़ाया जाता है। भोग में आपको पता है शमशानी भोग में क्या क्या चीज़ें चढ़ सकती हैं। ठीक है, वहाँ बुलाकर जो भी वहाँ पर जो ऑटोमेटिक या आसपास जो भी मसान होती है उसको बुलाया जाता है, फिर उससे वो भोग लगाकर मनचाहा कार्य करवाया जाता है। तो इन उनकी शक्तियाँ, लेकिन उनके पास भी शक्तियाँ होती है, लेकिन जो सबसे जो संपूर्ण जो विधि है वो साधना करने से ही मिलती है संपूर्ण पावर आपको। ठीक है, उसमें तो ये सिस्टम हो गया, आप भोग दो वो काम करेगी, बस। कोई ज़रूरत नहीं हो कि अगली बार भी आपको जब बुलाना होगा तो वही शक्ति आएगी, कोई दूसरी मसान भी आ सकती है। तो इस तरह की होती है चीज़। लेकिन जब आप संपूर्ण विधि करोगे तो आपके पास वही मसान रहेगी जिसकी आपने सिद्धि करी है। ठीक है, सिद्धि भी कई तरह से की जाती है, माँ के रूप में, बहन के रूप में, वाइफ के रूप में। अब कुछ लोगों की शादी हुई होती है, वो लोग अब जैसे चुड़ैल साधना होती है वो भी इसी प्रकार से की जाती है, वाइफ के रूप में, बच्चे के रूप में या किसी भी तरह के रूप में करवाई जाती है, जैसा उनका गुरु अच्छा समझे। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग शादीशुदा लोग हैं, कई लोग शादीशुदा होते हैं, आपकी पहले से ही वाइफ है, आपके पहले से ही बच्चे हैं, तो आप लोग वाइफ के रूप में उनकी सिद्धि कर लेते हैं। अब आप वाइफ के रूप में अगर सिद्धि करोगे तो आपके घर में तो ऑलरेडी वाइफ है, प्रॉब्लम में आप लोग फंसोगे। बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है संपूर्ण क्या चीज़ आपकी दिक्कत आएगी, आपको दिक्कत आएगी। तो इस तरह से कोई भी सिद्धि जो होती है वो अपनी कंडीशन देखकर गुरु के आदेश से संपूर्ण की जाती है। इसी करके बोलते हैं कल को आप अकेले साधना करते हो, आपको नॉलेज नहीं है, आप साधना कर लिए तो वो प्रॉब्लम्स आपके परिवार को भी आएंगी। ये सारी चीज़ें आपके साथ ना हो, आपकी सिद्धि भी जल्दी सफल हो, आपकी सिद्धि भी संपूर्ण हो, आपकी सिद्धि भी विधि पूर्वक सिद्ध हो। तो इसलिए गुरु की आवश्यकता और गुरु का आशीर्वाद, गुरु मंत्र का बहुत बड़ा महत्व होता है। कोई भी साधक होता है बिना गुरु के कोई भी सिद्धि ना करे, करोगे उसका अगर साइड इफेक्ट हो गया तो आपके साथ साथ आपके परिवार को भी वो चीज़ भुगतनी पड़ेगी। तो मेरे पास, मैं आपको एक कहानी बताता हूँ। बहुत टाइम पहले जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया था, चार से पाँच साल पहले, तो मेरे पास एक सरदार जी आए थे पंजाब से। तो मैंने उनको बता दिया था, भाई देखो, उन्होंने करनी थी चुड़ैल की सिद्धि, उनको पास पैसों की दिक्कत थी। तो मैंने उनको विधि वगैरह दे दी, मैंने उनको संपूर्ण जानकारी दे दी, गुप्त मंत्र दे दिए, सब कुछ दे दिया, शमशान भी मैंने उनको बता दिया, इस तरह के शमशान में कर लेना आप। तो मैंने उनको यही चीज़ बोली थी कि कोई गुरु बनाइए, उनके मार्गदर्शन से करिए तो ज़्यादा अच्छा है। तो उन्होंने अकेले में ये साधना कर ली, उन्होंने साधना करी, सब कुछ किया, जो चीज़ें मैंने बताई वो सब कुछ उसी तरीके से कर ली। लेकिन उनके सामने ना तो कोई प्रतिकरण हुआ, ना सामने कोई चीज़ आई, ना कुछ हुआ। लेकिन थोड़े दिनों के बाद क्या होना शुरू हो गया, उनके घर से जहां वो पंजाब में रहते थे, उनके घर में कपड़े जलने शुरू हो गए। उनके घर के अंदर जैसे संदूक में या पेटी में कपड़े रखते थे, अलमारी में कपड़े रखते थे, वो जलने शुरू हो गए, पैसे गायब होने शुरू हो गए, सोना चांदी गायब होना शुरू हो गया, नुकसान होने शुरू हो गए, प्रॉब्लम, आवाज़ें आने लगी रात को, बच्चे बीमार होने लगे। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स होने लगी, क्योंकि उन्होंने गुरु के मार्गदर्शन में नहीं करा था, उन्होंने अकेले साधना करी और साधना का साइड इफेक्ट हो गया। ठीक है, तो इसी तरह मसान में भी होता है। और मसान क्या क्या कार्य कर सकती है? मसान से आप जो चाहो वो करवा सकते हो, एज your wish, जो चाहो वो करवा सकते हो। और इनकी स्पीड की गति कितनी होती है, आप यहाँ से देखो, अगर आपने यहाँ बैठे बैठे इंडिया में कोई भी काम करवाना है इंडिया में, तो पलक झपकते ही वो वहां पर पहुंच जाती हैं। और अगर किसी इंसान, जो इंसान इंडिया में नहीं रहता, जो बाहर रहता है, उसका काम भी हो जाएगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा टाइम, ठीक है। इंडिया का कोई भी काम है, इंडिया में आप किसी भी तरह का कार्य कर सकते हो, पलक झपकते ही काम होंगे कोई भी। और मसान एक ऐसी सिद्धि है, आगे चल के आप कोई भी साधना करना चाहते हो, कोई भी सिद्धि प्राप्त करना चाहते हो, तो उन चीज़ों में ये आपका बचाव करेगी। अब अब जो मैंने कर रखी है सिद्धि, वो आप सबको पता है कि मैंने तेलिया मसान की सिद्धि कर रखी है। तेलिया मसान मेरे पास सिद्ध है और मैं कई बार फेल भी हो चुका हूँ इस सिद्धि में, मैंने सबको बता रखा है अपना। जो मेरी सिद्धि है वो क्या काम करती है मेरे परिवार की, मेरी, क्योंकि मैं जो भी कार्य होता है मैं सब उसी से ही करवाता हूँ। भगवान के चरणों में रहती है, घर के मंदिर में रहती है, वहीं पर रहती है और भगवान की दया दृष्टि उसके ऊपर बनी हुई है। ऐसा बात नहीं, कई लोग बोलते हैं, आ, कभी अभी थोड़े दिन पहले, कुछ दिन पहले कमेंट आया था कि गुरुजी आप मसान के काम करवाते हो, आप भी प्रेत योनि में जाओगे। तो बेटा आने वाला किसको पता, आने वाले टाइम में क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। कर भला तो हो भला, समझ में आई? लोगों के भले करोगे ना तो सब कुछ होगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं प्रेत योनि में ही जाऊंगा, कोई ज़रूरी नहीं है कि मेरा मैं मतलब वो करूंगा, ठीक है। और कोई लोग ऐसे कार्य करते हैं वो तो अपना शरीर का ब्लड भी देते हैं, मेरे शरीर में तो कोई कमज़ोरी नहीं है। और यहीं से पता लगता है कि इंसान के पास अच्छी सिद्धि है, अच्छी सिद्धि प्राप्त करे हुए है और अच्छा कार्य कर रहा है। बुरी शक्तियों से तुम अच्छा कार्य, अब देखो ऐसा तो नहीं है ना कि जो बुरी शक्तियां वो बुरा ही कार्य करेंगी, बुरे तो हम लोग हैं, शक्तियां बुरी नहीं होती, हम लोग बुरे हैं। हम लोग थोड़े पैसों के चक्कर में ये चीज़ें कर लेते हैं और लोगों का बुरा करना, भाई तुम लोगों का बुरा, अब जैसे एक बार बताओ, डॉग होता है, कुत्ता होता है, तुम उसे शाकाहारी भी बना सकते हो और उसे तुम मांसाहारी भी बना सकते हो, ये दोनों श्रेणी में आता है। अगर तुम उसे घर का खाना खिलाओगे जो तुम खाते हो, तुम शाकाहारी हो, तुम उसे शाकाहारी खिलाओगे तो वो शाकाहार ही बनेगा, मांसाहारी नहीं बनेगा। अगर तुम उसे रेगुलर ही मांस खिलाते हो, रेगुलर ही सब क्यों करते हो, तो एक दिन उसे मांस नहीं मिलेगा तो वो उल्टा तुम्हें ही नोच खाएगा।
तो ये चीज़ें होती है। तुम जैसा बनाओगे सामने वाली शक्ति वैसा ही बनेगी। अगर तुम अच्छा बनाओगे तो अच्छी बनेगी, बुरा बनाओगे तो बुरे। भाई तुम बुरे काम रेगुलर करोगे तो वो चीज़ भी बुरी ही बनेगी, उसके अंदर कोई अच्छाइयाँ नहीं होगी। अगर तुम्हारे अंदर अच्छाई है, तुम्हारे अंदर नेक दिली है, तो तुम बुरी शक्ति को भी अच्छा बनाने की ताकत रखते हो। अब पुराने अपनी कहानियाँ, पुरानी महाभारत, रामायण या भोलेनाथ के आपने सीरियल देखे होंगे, वहाँ कितने बड़े बड़े राक्षस होते थे, दैत्य होते थे। लेकिन कुछ दैत्य ऐसे होते थे जो अच्छे थे और कुछ दैत्य ऐसे होते थे जो बुरे थे, और बाद में वो अच्छे बन जाते हैं। तो इसी तरीके से ये चीज़ें होती हैं, ठीक है। और रही इनकी पावर्स की सीमा, क्या क्या कार्य है, ये आपको हर चीज़ लाकर दे सकती हैं। आपको मंत्रों का ज्ञान भी दे सकती हैं, आपको Tantra mantra का ज्ञान भी दे सकती है। आगे आपको कोई भी सिद्धि करनी है उस सिद्धि में भी आपका मदद कर सकती है। ये आपकी सिद्धि में आपका सुरक्षा घेरा बन सकती हैं। किसी की औरत को बच्चा नहीं होता तो ये बच्चा प्राप्ति भी करवा सकती है, बच्चा भी दे सकती है। तो कई सारी चीज़ें गुप्त होती हैं जो कि आप लोगों ने सुनी भी नहीं होंगी। जब इंसान इन चीज़ों को करता है, और मेरी जो शक्तियां हैं, जो मैं जो शक्तियों से काम लेता हूं, मैंने कभी भी शक्तियां अपने बंधन में नहीं रखी, या मैंने कभी भी अपना गुलाम बना के उन चीज़ों को नहीं रखा। जैसे मेरे गुरु ने मुझे सिखाया, मैंने उसी तरीके से चला हूं। मैं मैंने कभी भी अपनी शक्तियों को बंधन में नहीं रखा। मेरी शक्तियां हमेशा भगवान के चरणों में रहती हैं। काम खत्म हुआ मेरा, भगवान के चरणों में मैंने उन्हें रख दिया, बस मेरा ये काम है। भगवान भोलेनाथ के चरणों में रहती है, माँ काली के चरणों में रहती है, भगवान विष्णु के चरणों में रहती है, ये उन्हीं के चरणों में रहती है। कभी मैं हरिद्वार जाता हूँ तो हरिद्वार में भी स्नान करवाता हूँ इसको, हरिद्वार में भी नहाती है ये, हर चीज़ करता हूँ मैं। मसान एक ऐसी सिद्धि है जो मंदिर में कहीं भी आ जा सकती है, और कोई ऐसी भूत प्रेत ऐसी ताकत नहीं होती जो मंदिर में जाओ पवित्र जगह पे जा सके। गंगा जी में भी नहाती है, मंदिर में भी रहती है, भगवान के चरणों में रहती है, अच्छे कार्य करते हैं। तो भाई मैं क्यों जाऊंगा प्रेत योनि में? प्रेत योनि में तो वो जाएंगे ना जो गलत कार्य करते हैं, ठीक है। जैसा कर्म करोगे वैसा फल आपको मिलेगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। तुम लोग ना समझ बातें करना बंद कर दो तो ज़्यादा हो जाएगा। अगर तंत्र की नॉलेज नहीं है ना तो अपना मुंह भी मत चलाओ तो ज़्यादा अच्छा है। पता क्या, मैं जवाब नहीं देता कमेंट बॉक्स में, क्योंकि मुझे देखो किसी के लफड़े में नहीं पड़ना, मुझे किसी से कुछ नहीं लेना, मुझे सिर्फ जिस काम से मैंने यूट्यूब चैनल खोला था मुझे वही काम करना है, ठीक है। तो इसीलिए यूट्यूब पर आता हूँ, चाहे मुझे दस लोग देखे चाहे मुझे बीस लोग देखे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है।
चार साल पहले भी अकेला शुरुआत की थी, मुझे आगे बढ़ाने में किसी ने सपोर्ट नहीं किया, किसी का साथ मैंने नहीं लिया, बल्कि मैं तो उल्टा और बाकियों से लड़ाई हूँ लोगों के लिए। लेकिन क्या मिला? कुछ नहीं मिला, बुराइयाँ मुझे ही मिली। ठीक है, तो तब से मैंने सारी चीज़ें छोड़ दी, सब साथी अपने यूट्यूब वाले जितने भी थे सब छोड़ दिए, किसी से मेरा कोई संपर्क नहीं है, किसी से मेरा कोई लेना देना नहीं है, मैं अकेला हूँ और अकेला ही चलता हूँ। ठीक है, मसान में क्या होता है, जो तेली मसान होती है, आप किसी भी प्रकार की मसान लेते हो तो जो अघोरी लोग होते हैं वो खोपड़ी रखते हैं इंसानी, तो वो भी मसान ही होती है। और जो ये हाथ होता है ना, ये हाथ, ये हाथ होता है, इस हाथ की कलाई को ना, जो हम लोग नॉर्मल, जो नॉर्मल जो लोग होते हैं जो खोपड़ी नहीं रख सकते, वो हाथ की कलाई को निकालते हैं, तो उसकी मसान बनती है। बूढ़ी मसान भी होती है, हर तरह की मसान होती है, लेकिन जो कम उम्र वाली मसान होती है, जिनकी उम्र दो तीन साल छः महीने या दो महीने का बच्चा हो, छः महीने का हो, आगे बड़ी उम्र जी, मतलब इस तरह की ज़्यादा पावरफुल होती है, अग्रेसिव होती है इस तरह की ज़्यादा। इनको हासिल करना भी बड़ा मुश्किल होता है और इनको सिद्धि करना भी बड़ा मुश्किल होता है। अब ये मस, अब कई लोग मुझसे बोलते हैं गुरुजी आपसे बात करनी, हमें सिद्धि करनी। भाई मैं जब आप लोगों को पैसे बताता हूँ तो आप लोग कहते हैं गुरुजी आपने तो धंधा बना रखा है। तो भाई एक बात बताओ, आप लोग डॉक्टर के पास लेते हो, आप लोग, अब ये मैंने जैकेट डाल रखी है, ठीक है, ये मैंने टैटू बनवा रखा है हाथ पे, ठीक है, ये क्या सामने वाले ने फ्री बना दिया क्या, या मुझे जैकेट फ्री दे दी, या मेरा टैटू फ्री बना दिया, या कुछ कर दिया? आप लोग डॉक्टर के पास जाते हो, हैं, डॉक्टर को तो कहते हैं भगवान होता है, तो फिर वो, वो भी आप लोगों से पैसा देता है और आप लोग उनको पैसा दे के आते हो। क्यों दे के आते हो? अपने मतलब के लिए देते हो ना कि आप लोग ठीक हो जाओ, ठीक है ना। तो उसी प्रकार से होता है। आप देखो, मैं आप लोगों को नहीं बुलाता अपने पास कि मेरे पास ही आओ, आप लोग आते हो, आप लोग पूछते हो, आप लोग सब कुछ करते हो, और मैं उसका, आप ही लोग पूछते हो गुरुजी चार्ज कितना है, तो मैं जब चार्ज बताता हूँ उसका तो आप लोग कहते हो धंधा खोल रखा। भाई धंधा खोल रखा है ना, तो भाई मत आओ, मैं तो पैसा लेता हूँ। जन कल्याण के लिए मैंने ये सेवा नहीं खोल रखी है, मेरा परिवार तुम्हारे उस पर नहीं चलता, अपनी नौकरी करता हूँ, उससे चलाता हूँ अपना घर, ठीक है। थोड़ा बस समझ का फर्क होता है, अगर इंसान समझ जाए ना तो सब कुछ इंसान को, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं पढ़े लिखे होते हैं, वही अनपढ़ गवार होते हैं, वही बेवकूफ़ होते हैं, उन्हें समझ ही नहीं होती इन चीज़ों की, और इस तरह की बकवास करते हैं। फ्री में बात कर लेंगे तो अच्छा है, और जब बता देंगे अपॉइंटमेंट फीस इतनी है तो भाई लोगों गालियाँ देना शुरू कर देते हैं भाई।
पता है क्यों? क्योंकि वो ना समझ लोग होते हैं। अब जिनको समझ है, जो प्रॉपर एजुकेटेड लोग हैं, उनको पता है कि टाइम आज के टाइम में कितना इंपॉर्टेंट है और टाइम की कितनी वैल्यू है। अगर मैं आज आपको समझा रहा हूँ ना, तो ये भी टाइम देकर ही दे रहा हूँ आपको, आपको टाइम ही दे रहा हूँ। तो इस टाइम की आप वैल्यू को समझे, वीडियो को पूरा देखे, वीडियो को समझे कि एक इंसान आपको क्या समझाना चाहता है, क्या आपको दिखाना चाहता है, क्या आपको इस दुनिया से क्या रूबरू करवाना चाहता है। ठीक है, तो इसीलिए यूट्यूब चैनल बनाया गया है। बहुत खतरनाक साधना होती है ये, अकेले बिल्कुल मत करना, बिल्कुल भी रिस्क मत लेना। ज़्यादा अमीर बनने के चक्कर में अपने घर का नुकसान या अपने परिवार का नुकसान मत करके बैठ जाना, बस यही समझाना चाहता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे लोगों का ही भला हो। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और जो लोग नए हैं सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाना और जो घंटा है उसको प्रेस ज़रूर करना ऑल नोटिफिकेशन पे, ऑल वीडियो पे, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp नंबर है, स्क्रीन पर भी मेरा WhatsApp नंबर चल रहा है, फेसबुक पेज भी है, फेसबुक पेज पर भी आप फॉलो करिएगा ज़रूर, क्योंकि वहाँ अलग वीडियो बनती है। तो धन्यवाद।